संगीत जी, दक्षिण का द्वार एक तरीके से ये मानकर चल रही है बीजेपी की शायद तेलंगाना से खुल जाए, क्योंकि दक्षिण में कहीं मौजूदगी नहीं।
कनिका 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 तीस सेकंड।
130 सीटें लोकसभा की है, लोकसभा चुनाव में अहम रोल अदा करेगा दक्षिण भारत।
कनिका
क्या बीजेपी की स्थिति इस वक्त आप दक्षिण भारत में देख रहे हैं और क्या ये बीजेपी के लिए एक एंट्री गेट हो सकता है तेलंगाना?
देखिए, मुझे आ, मुझे आ, ये कहना कि एंट्री गेट ऑलरेडी कर्नाटक के अंदर भारतीय जनता पार्टी, मुझे लगता है कि आपको लोकसभा के चुनाव के नतीजे और जो विधानसभा के चुनाव के नतीजे हैं वो दोनों अलग होंगे। जब लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी जाएगी तो आप देखेंगे कि वहाँ भी बेहतर परफॉर्मेंस करेगी। और तेलंगाना का जहाँ तक सवाल है, मुझे लगता है कि इस बार का जो चुनाव होगा वो केसीआर की पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच ही है। देखिए, जब भी आप ये जो छः जो है आप जो जिस जिस योजना को लेकर के कर्नाटक में कांग्रेस पार्टी गई थी, महालक्ष्मी योजना को लेकर के यहाँ भी आई है, सब्सिडी देने की बात कर रही है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी यूनिट मुफ्त करने की बात कर रही है, जो सीएजी का रिपोर्ट आया है वो कहता है कर्नाटक अभी से ही रेवेन्यू डेफिसिट में है, कहाँ से पैसा लाएंगे, क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, अभी कुछ पता नहीं है। यानी कि जो कांग्रेस पार्टी कहती है कि हम विकास के रास्ते पर ले जाते हैं, तो वो विकास नहीं है, वो मूलतः विनाश का रास्ता है। आपका तेलंगाना के आज के दिन में, ये सीएजी की रिपोर्ट कह रहा हूँ, 50% जो एक्सपेंडिचर है वह भी योजनाओं पर वहाँ की वहाँ की सरकार ने नहीं फुलफिल किया है। और हर जो जहाँ तक रेवेन्यू है वो इसके बावजूद भी रेवेन्यू डेफिसिट वहाँ पर है, फिस्कल डेफिसिट है।
कनिका
वो पैसा कहाँ, वो बोरोइंग बोरोइंग को भी मान करके चलते हैं कि हमारा वो इनकम है। ऐसी स्थिति में वहाँ पर ये ना देना कि हम ये सब्सिडी दे देंगे, ये सब्सिडी दे देंगे, वो सब्सिडी दे देंगे, हो सकता है कि आप एक चुनाव जीत जाएं, दो चुनाव जीत जाएं, लेकिन राष्ट्र के साथ आप घातक नीति अपना रहे हैं। ऐसी स्थिति बनेगी तो आने वाले दिनों में हमारी भी स्थिति श्रीलंका जैसी हो जाएगी। यही काम श्रीलंका में किया गया था। ऐसी बहुत सारी इकोनॉमी जो है वो डूब गए हैं इस स्थिति में।
कनिका
और कांग्रेस पार्टी के साथ दिक्कत क्या है कि कांग्रेस पार्टी किसी भी तरीके से चुनाव जीतने का प्रयोजन कर रही है, उसे इस बात का नहीं है कि भाई इससे वहाँ की आर्थिक स्थिति क्या होगी, वहाँ के हालात क्या होंगे, हम गवर्नेंस दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे।
ठीक है,
राजस्थान में आपने चुनावी वादे किए, क्या
कनिका जी,
कनिका
आपने राजस्थान में उन वादों को पूरा किया? आपने हिमाचल में वो वादे किए, क्या उन वादों को आपने पूरा किया? तो मुझे लगता है कि कोई भी पार्टी हो, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे कांग्रेस पार्टी हो, जब चुनाव में जाए तो वो रियलिस्टिक चीज़ों को लेकर के जाए और बाकी नहीं यदि यदि करते हैं तो वो सारी चीज़ें बेमानी है।
ठीक है, इसका जवाब रोहन जी से ले रहे। रोहन जी, कब तक फ्री में बांटिएगा, कब तक कहिएगा कि ये भी फ्री दे देंगे, वो भी फ्री दे देंगे, उसी के बल पर कितनी देर तक वोट लेंगे?
कनिका देखिए आज भाजपा के जो आप जो राजनीतिक विशेषज्ञ या विश्लेषक कह रहे हैं, जिस प्रकार से भाजपा की जो तारीफ कर रहे हैं उनको नौ साल के भाजपा के जुमले पसंद है और जहां जनता के अधिकार को दिया जाता है उसको रेवड़ी कह रहे हैं। जनता का इससे बड़ा अपमान क्या होगा? ये जनता का अधिकार है। जब आप मित्रों को मलाई देते हैं तब आपको ये सब याद नहीं आता है, और जनता की धुलाई करते हैं तब आपको ये सब याद आता है। किसानों की आय आप दुगनी नहीं कर पाए तो अब आप कांग्रेस खराब लगती है आपको। युवाओं को दो करोड़ नौकरी नहीं दे पाए, अब आपको कांग्रेस खराब लगने लगी।
रोहन जी राजनीतिक विश्लेषक हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, उन्होंने जो ऑब्जर्व किया वो बात आपको बता रहे हैं।
महिलाओं को हम लोग फ्री, अरे नहीं है, कौन सा नहीं नहीं नहीं, देखिए ये ये संघ के वो है, क्या राजनीतिक विषय, ये टाइटल बदलने से नाम तो मोहरा थोड़ी बदल जाता है, अंदर तो वही है ये। आप टाइटल बदलने से पूरे देश को कौन से इन्होंने बीजेपी के खिलाफ की बात की?
सही कहा सही कहा आपने।
अगर राजनीतिक विश्लेषक की बात होती तो इसका मतलब ये होता कि सारी पार्टी का एनालिसिस करते।
आपने जो हिंदी लगा रखा है उससे कुछ नहीं होता।
ये तो यहाँ पे बैठ के बीजेपी का थप्पा लगा रहे, तो पूरा देश देख रहा है।
हमने तो बीजेपी का भी एनालिसिस किया।
देखिए जनता को देश समझ चुका है कि जनता के मुद्दों की राजनीति होगी, ना हिंदू मुसलमान की होगी, ना जुमलों की राजनीति होगी। जो पार्टी कहेगी उसकी सरकार है, उसको सोचना है कि कहां से पैसा आएगा।
एक मुझे टिप्पणी करना है।
आज ये बात कर रहे हैं फिस्कल डेफिसिट की, गुजरात में तीन लाख बहत्तर हजार करोड़ का ऋण जो गुजरात की जनता पे है, सीएजी ने कह दिया, ऐलान कर दिया कि अब जो डेट ट्रैप हो गया है गुजरात का, वो सात साल में हम इंटरेस्ट भी नहीं चुका पाएंगे। किसकी सरकार है वहां पे? भाजपा की सरकार है। मतलब आप अपने मित्रों को मलाई देते हो तब आपको जनता याद नहीं आती, और जनता के जो वादे पूरे करते हैं उसको आप लोग ये कहते हैं कि आपके अर्थतंत्र खराब हो जाएगा। ये जो दोगली नीति है भाजपा की, उसका जवाब देश देने वाला है और जवाब दिया है, कर्नाटक में भी दिया है और आने वाले राज्यों में भी देगा। मुद्दा बदल रहा है, देश की राजनीति बदल रही है, ना हिंदू मुसलमान चलेगा, ना इस प्रकार की नेगेटिव राजनीति चलेगी।
ठीक है,
जो भी पार्टी जनता को वादा करती है उसको टाइम बाउंड तरीके से पूरा करना और उसका रिपोर्ट कार्ड देना और फिर जनता के सामने जाना कि हमने ये किया है, अब आप सोचिए ये राजनीति हो गई।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।